इस वीडियो में हम बात करेंगे Stone Age की और Stone Age को किस प्रकार से क्लासीफाई किया गया है, और फिर बेसिकली हम इसमें बात करेंगे ओल्ड Stone Age की यानी पुरापाषाण काल की। नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम बात करेंगे मध्यपाषाण काल की, और उस जो थर्ड वीडियो होगा उसमें हम बात करेंगे नवपाषाण काल की। तो पाषाण काल को तीन पार्ट में हम बांट के देख सकते हैं, तीन पीरियड्स में। सबसे पहला है पुरापाषाण काल, दूसरा है मध्यपाषाण काल, तीसरा है नवपाषाण काल। इनको Paleolithic age, Mesolithic age और Neolithic age कहते हैं। और वैसे पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करें तो इनको ऐसे लिखते हैं old stone age, middle stone age और न्यू Stone Age. अब इनका टाइम पीरियड क्या है? टाइम पीरियड डिफरेंट हो सकता है अलग-अलग कॉन्टिनेंट के लिए, क्योंकि सभी जो महाद्वीप हैं उनमें अलग-अलग समय पर इस प्रकार की संस्कृतियां पाई जाती हैं और उपकरणों में विभिन्नता मिलती है। कहीं पुरापाषाणकालीन उपकरण आपको पाँच लाख साल पुराने मिल जाते हैं, कहीं तीन लाख साल पुराने मिल जाते हैं, कहीं मध्य पाषाणकालीन उपकरणों में कहीं पहले के मिलते हैं, कहीं कुछ वर्षों बाद के मिलते हैं, तो थोड़ा सा अंतर हो सकता है। हम यहाँ पर बात करेंगे भारत में पाषाण काल की, Stone Age in India. सबसे पहले है पुरापाषाण काल, Paleolithic age. ये जो पैलियोलिथिक वर्ड है इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। Paleolithic age, Paleolithic age में पैलियो प्लस लिथिक दो वर्ड से बना है, पैलियो प्लस लिथिक। पैलियो का मतलब है ओल्ड या एंशिएंट, पैलियो का मतलब है ओल्ड या एंशिएंट, और लिथिक का मतलब है स्टोन। तो ओल्ड स्टोन से या एंशिएंट स्टोन से रिलेटेड ये वर्ड हो गया, इसलिए इसको कहते हैं old stone age, Paleolithic age. इसका टाइम पीरियड क्या था? इंडिया के हिसाब से हम बात करें तो मोस्टली जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो मानते हैं कि ये दो लाख बीसी से दस हजार बीसी तक का समय था। दो लाख बीसी से दस हजार बीसी तक का समय है ये। दूसरा है मध्य पाषाण काल। इसके समय की बात करें तो इसका समय माना जाता है, यहां लिख देता हूं मैं, दस हजार बीसी से आठ हजार बीसी, दस हजार बीसी से आठ हजार बीसी तक का समय। और नव पाषाण काल है वो आठ हजार बीसी से मोस्टली तो माना जाता है चार हज़ार बीसी, कुछ कुछ विद्वान हैं वो तीन हज़ार बीसी तक का समय मानते हैं बिफोर क्राइस्ट। या आजकल जो वर्डिंग लिखते हैं वो लिखते हैं बीसीई, बिफोर कॉमन एरा, और एडी के लिए लिखते हैं CE, common era, common era, before common era, ऐसे लिखते हैं। वैसे आप कह सकते हैं ये बीसी का मतलब है, हिंदी में कहें तो ईस्वी पूर्व। दो लाख से दस हजार ईस्वी पूर्व तक का समय है पुरापाषाण काल का, दस हजार ईस्वी पूर्व से आठ हजार ईस्वी पूर्व तक का समय है मध्य पाषाण काल का, और आठ हजार ईस्वी पूर्व से चार हजार ईस्वी पूर्व तक का समय है नवपाषाण काल का। उसके बाद में भी पत्थर के उपकरण कुछ बनते रहे, लेकिन साथ में प्रयोग होने लग गया तांबे का, तांबे के बाद में कांसे का, कांसे के बाद में एक हजार बीसी के आसपास इंडिया में, इंडिया की बात कर रहा हूँ स्पेसिफिकली मैं सारे इस मैं इस वीडियो में हम इंडिया के बारे में बात कर रहे हैं, Stone Age इन इंडिया की। उसके बाद में लोहे का प्रयोग होने लग गया। तो मोस्टली हम ये इस प्रकार से इसको क्लासीफाई करते हैं। इस काल के दौरान, इस पूरे ही काल के दौरान हम क्या मानते हैं, लास्ट में आते आते मनुष्य नवपाषाण काल में कृषि करने लगता है, अपने घर बनाने लगता है, पशुओं को पालतू बनाने का काम पहले से कर रहा था, इसके बाद में और भी अच्छे तरीके से जो दुधारू पशु उनका, कुत्ते का, इनको पालतू बनाने लग गया था। तो पुरापाषाण काल में ये जो सारी पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल की जो साइट्स हैं ये ज़्यादातर हैं वाटर सोर्सेज के पास, यानी जहां पर पानी के स्रोत हैं, मोस्टली नदी घाटियों में जहां पर पानी के स्रोत हैं, वाटर सोर्सेज हैं, वहां पर आपको ये साइट मिलती हैं इन पुरापाषाण, मध्य पाषाण, नवपाषाण कालीन स्थानों की। मनुष्य इस दौरान खानाबदोश जीवन व्यतीत करता था, नोमैड्स थे, खानाबदोश यानी रहने का ठिकाना नहीं था। ज़्यादातर ये रहते थे या तो गुफाओं में रहते थे, प्राकृतिक आवास जो बने हुए होते थे पहाड़ियों के नीचे उनमें रहते थे, या फिर ये फूल पत्तियों की नहीं, पत्तियों की झोपड़ियां बनाकर रहा करते थे। इसके अलावा मनुष्य भोजन का उत्पादन नहीं करता था। नवपाषाण काल में आते आते मनुष्य भोजन का उत्पादन करने लग गया, यानी वो खेती करना सीख गया, लेकिन उससे पहले का मनुष्य है वो फूड गैदरर था। फूड गैदरर था यानी भोजन इकट्ठा करने वाला प्राणी था। तो मनुष्य गुफाओं में रहता था, शिकार करता था, कंदमूल या अन्य शिकार करके अपना खाना पीना चला चलाता था। और ज़्यादातर ये साइट्स आपको मिलती हैं, मनुष्य के निवास स्थान मिलते हैं, वो मिलते हैं गुफाओं में। और ये जो साइट्स हैं वो वाटर सोर्सेज के नज़दीक मिलती हैं, जहाँ पर पानी के स्रोत हैं, ज़्यादातर नदी घाटियों की हम बात करें तो। ये मोस्टली बात है सभी काल की, एक जनरल बात थी। अब हम शुरुआत करते हैं पुरापाषाण काल की, Paleolithic age की। Paleolithic age में सबसे पहले आता है निम्न पुरापाषाण काल, लोअर Paleolithic age.
पुरापाषाण काल Paleolithic age को तीन भागों में हम बांट सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल। Lower Paleolithic age, middle Paleolithic age and upper Paleolithic age. तो इस वीडियो में हम इन तीनों ही एज की बात करेंगे। निम्न पुरापाषाण काल, निम्न पुरापाषाण काल यानी लोअर Paleolithic age में इसके बारे में पुरापाषाणकालीन उपकरण सबसे पहले प्राप्त किए थे रॉबर्ट ब्रूस फुट ने। रॉबर्ट ब्रूस फुट ने सबसे पहले पुरापाषाणकालीन उपकरण प्राप्त किए थे। वो जगह थी मद्रास के पास, मद्रास आज का जो चेन्नई है तमिलनाडु में, मद्रास के पास पल्लवरम नामक स्थान से। पल्लवरम हिंदी में ऐसे लिख सकते हैं इसको, पल्लवरम नामक स्थान से सबसे पहले इन्होंने पुरापाषाणकालीन उपकरण प्राप्त किए थे। और उन उपकरणों में या तो माना जाता है कि वो हैंडएक्स था, क्योंकि हैंडएक्स और क्लीवर दोनों एक जैसे से दिखते हैं, सिर्फ ऊपर से थोड़ा सा नुकीलेपन में फर्क होता है। और क्लीवर है, इसका हिंदी वर्ड होता है विदारिणी। अभी आप साइड में आप चित्र देख सकते हैं इनका। एक उनके फ्रेंड थे मिस्टर किंग, उन्होंने तमिलनाडु में ही अतिरम पक्कम से कुछ पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त किए थे। दूसरा स्थान है अतिरम पक्कम, ये भी तमिलनाडु में ही है, अतिरम पक्कम से। तो इन्होंने पुरापाषाणकालीन उपकरण सबसे पहले खोजे रॉबर्ट ब्रूस फुट ने। इसलिए रॉबर्ट ब्रूस फुट को भारत में प्री हिस्ट्री यानी Pragaitihasik kal का जनक माना जाता है, जो Prehistoric period है। इस प्रकार से लिखते हैं आप प्रागैतिहास, या अलग-अलग लिखें तो प्राग, पै के नीचे, कै के नीचे हलंत लगाया जाता है। प्राग इतिहास का जनक माना जाता है किसको? रॉबर्ट ब्रूस फुट को। तो सबसे पहले इन्होंने यहां से पुरापाषाणकालीन उपकरण प्राप्त किए। इस संस्कृति को, इस कल्चर को मद्रासियन कल्चर कहते हैं या मद्रासियन संस्कृति कहते हैं, मद्रासियन संस्कृति। फिर यहाँ पर कौन-कौन से हमें टूल्स मिलते हैं, कौन-कौन से उपकरण या हथियार हमें यहाँ पर मिलते हैं जो काम में लेते थे निम्न पुरापाषाण काल में मनुष्य। इनको वैसे आप दो भागों में बांट सकते हैं। पहला आप कह सकते हैं चोपर चोपिंग या पेबल संस्कृति, जो काटने के काम आते थे उपकरण बेसिकली, चॉपर चॉपिंग या पेबल। पेबल का मतलब होता है कंकड़ पत्थर, पेबल संस्कृति। ये मिलते हैं आपको सोहन नदी की घाटी से। सोहन नदी की घाटी, ये घाटी पाकिस्तान में है। सोहन नदी इंग्लिश में इसको S O A N Son river बोलते हैं, और ये सोहन नदी की घाटी पाकिस्तान में पड़ती है। सोहन नदी हिंद, ये जो सिंधु नदी है इसकी एक सहायक नदी है, सिंधु में मिल जाती है ये। तो चॉपर चॉपिंग या पेबल संस्कृति ये सोहन नदी की घाटी में जो पाषाणकालीन उपकरण प्राप्त हुए हैं तो वहाँ की उस समय की संस्कृति को कहा है पेबल संस्कृति या चॉपर चॉपिंग संस्कृति। सोहन नदी की घाटी में मिला है इसलिए इसको कहते हैं सोहन संस्कृति। इंग्लिश में कहेंगे तो ये सोन कल्चर हो जाएगा। दूसरा उपकरणों को डिवाइड किया गया है, उसको बोला गया है एशुलियन संस्कृति। एशुलियन संस्कृति, ये नाम तो फ्रांस की एक साइड से लिया गया है। इंडिया के हिसाब से कहें तो मद्रासियन संस्कृति, फ्रांस की उस साइड जैसे से ही यहाँ पर उपकरण मिलते हैं मद्रासियन संस्कृति। और मद्रासियन संस्कृति में अभी हमने देखा कि कैसे उपकरण मिलते हैं, हैंड एक्स और क्लीवर, हैंड एक्स और क्लीवर, तो ये मद्रासियन संस्कृति में हो गए। एशुलियन को इंग्लिश में इस प्रकार से लिखते हैं A C H E U L E A N, Acheulean. Acheulean संस्कृति या इसको कहते हैं मद्रासियन संस्कृति। दो भागों में बांटा जा सकता है इन उपकरणों को, चॉपर चॉपिंग या पेबल संस्कृति, दूसरा एशुलियन संस्कृति या मद्रासियन संस्कृति। तो मुख्य जो यहाँ पर उपकरण मिलते हैं, टूल्स मिलते हैं हमें लोअर Paleolithic age के, उनमें हो गया हैंड एक्स, क्लीवर और काटने वाले खंडक उपकरण। चॉपर चॉपिंग से आप समझ गए होंगे, चॉपिंग टूल्स, वैसे हिंदी में शब्द है इसके लिए खंडक उपकरण, चॉपिंग टूल्स। और इसके अलावा मिलते हैं आपको फ्लेक, फ्लेक्स, फलक, जो एक तरफ से काफी धारीदार होते थे पत्थर के, ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड तो नहीं थे, परिष्कृत रूप तो इनका नहीं था, लेकिन ऐसे ही एक पत्थर से दूसरे पत्थर को तोड़कर एक तरफ से या दोनों तरफ से नुकीले भाग बनाए जाते थे, उनको बोलते थे फलक या फ्लेक्स। ये इस प्रकार के टूल्स हमें मिलते हैं निम्न पुरापाषाण काल के, लोअर Paleolithic age के। अब इसके प्रमुख केंद्र कहाँ हैं, कहाँ कहाँ पर निम्न पुरापाषाण काल के अवशेष मिलते हैं या उस दौरान के हमें हथियार या टूल्स मिलते हैं। तो सबसे पहले तो हमने बात कर ली, एक तो मद्रास के पास मिलते हैं, दूसरा सोन नदी की घाटी में मिलते हैं। इसके बारे में अभी हम विस्तार से थोड़ी बात करेंगे, पहले मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर लेता हूँ।
तो प्रमुख केंद्रों में निम्न पुरापाषाण काल के प्रमुख केंद्र भारत के आसपास, पाकिस्तान वाले हिस्से में जो बात आती है वो हम इसमें शामिल करते हैं, क्योंकि इन स्थलों की जब खुदाई की गई या जो पुराना समय था, भारत और पाकिस्तान तो अलग अलग कंट्रीज 1947 के बाद के हैं, तो ये सारी संस्कृतियाँ उससे पहले की हैं। तो हम एक प्रकार से पाकिस्तान के केंद्रों को, क्योंकि ऊपर वाला जो इलाका है हिमालय के आसपास का, वो वैसे भी बिल्कुल पास पास है उसकी बाउंड्रीज, वहाँ की इंडिया की नदियाँ जाकर पाकिस्तान में जाती हैं, वही पर्वत श्रृंखला है वहाँ पर हिमालय पर्वत श्रृंखला, तो हम इसके साथ में बात करते हैं। तो सोन नदी घाटी पाकिस्तान में है ये। सोन नदी सिंधु की सहायक नदी है, तो ये सोन रिवर वैली, एक तो यहाँ से सबसे ज़्यादा इसके साइट्स मिले हैं, उपकरण मिलते हैं इसके बहुत सारे। इसके अलावा यहाँ से मनुष्य के रहने के साक्ष्य मिले हैं, मानव आवास के, मानव आवास के साक्ष्य मिले हैं। एच डी सांकलिया ने सोन नदी की घाटी से यहाँ से एक हैंडएक्स खोजी थी। एच डी सांकलिया आर्कियोलॉजिस्ट थे, सांकलिया, चलो हिंदी में इंग्लिश में लिख रहे तो इंग्लिश में लिख देते हैं। एच डी सांकलिया ने यहाँ से एक हैंडएक्स खोजी थी। उसके बाद तो बहुत सारे और उपकरण भी खोजे गए। डी एन वाडिया ने यहाँ पर सबसे पहले शुरू की थी, सबसे पहले उपकरण यहाँ पर ढूंढे थे डी एन वाडिया ने। सोन नदी की घाटी में डी एन वाडिया ने सबसे पहले उपकरण खोजे थे, इसलिए इन्हें सोहन घाटी का पिता भी कहा जाता है, father of Son valley, Sohan घाटी का पिता भी कहा जाता है डी एन वाडिया को, क्योंकि इन्होंने सबसे पहले यहाँ से निम्न पुरापाषाणकालीन उपकरण खोजे थे। इसके बाद जो शिवालिक श्रेणी है, हिमालय पर्वत के बारे में, पर्वत श्रृंखला के बारे में आप सभी जानते हैं, उसका जो दक्षिणी भाग है, नीचे का हिस्सा है, जो पश्चिम से लेकर पूर्व तक फैला हुआ है, वहां से सोन संस्कृति के अवशेष हमें मिलते हैं शिवालिक क्षेत्र से। शिवालिक की पहाड़ियां, शिवालिक क्षेत्र से हमें निम्न पुरापाषाणकालीन अवशेष प्राप्त होते हैं जो सोन संस्कृति से संबंधित हैं। शिवालिक की पहाड़ियों के पास पोटवार का पठार है एक, जहां पर सोन नदी सूख जाती है और सूख गई है, वहां निम्न पुरापाषाणकालीन अवशेष हमें प्राप्त होते हैं। फिर हमने इसके बाद में अभी पीछे पड़े थे मद्रास के आसपास, जहां पर हमने अतिरम पक्कम, पीछे मैंने आपको बताया था, वो तो अच्छा इसी में बताया था, वो तो मैंने इरेज कर दिया। मद्रास के आसपास हमने पल्लवरम, अतिरम पक्कम देखी थी वो साइट्स, उसमें बारे में बात की थी रॉबर्ट ब्रूस फुट की, तो वहां मिलते हैं। इसके बाद मिलते हैं नर्मदा नदी की घाटी में।
नर्मदा नदी की घाटी में मिलते हैं। मध्य प्रदेश के पास भीमबेटका, मध्य प्रदेश में भोपाल के पास है भीमबेटका का नाम आप सभी ने सुना होगा। जब इसमें पाषाण काल में चाहे निम्न पुरा पाषाण काल हो, मध्य पुरा पाषाण काल हो, चाहे मध्य पाषाण काल हो, नव पाषाण काल हो, सब सबके वहां पर कुछ ना कुछ अवशेष मिलते हैं। भीमबेटका वैसे प्रसिद्ध है चित्रित शैलाश्रयों के लिए, यानी वहां पर बहुत अच्छी अच्छी पिक्चर्स बनाई हुई हैं Stone Age में, गुफाओं के अंदर बहुत सारी गुफाएं हैं और उनमें सैकड़ों चित्र मिले हैं। तो ये स्थान हो गया आपका पांचवा भीमबेटका, भोपाल के पास है ये, भोपाल मध्य प्रदेश में है, मध्य प्रदेश की राजधानी है। और पांचवा प्रमुख स्थल है यहाँ का बेलन रिवर वैली, बेलन नदी घाटी में, बेलन रिवर वैली, बेलन नदी घाटी उत्तर प्रदेश में है ये साइट्स। यहाँ पर बेलन नदी है वो टोंस की सहायक नदी है, टोंस या हिंदी में उसको तमस बोलते हैं, तमस की सहायक नदी है ये बेलन। और टोंस खुद है वो गंगा की सहायक नदी है। तो बेलन रिवर वैली में, बेलन नदी की घाटी में हमें निम्न पुरापाषाण कालीन अवशेष मिलते हैं। तो ये प्रमुख केंद्र हैं Son river valley, Narmada river valley, Belan river valley, इसके अलावा मद्रास और भीमबेटका। यहाँ से हमें निम्न पुरापाषाण कालीन अवशेष प्राप्त होते हैं। अब हम बात करेंगे मध्य पुरापाषाण काल की। ये सारा पुरापाषाण काल चल रहा है। पुरापाषाण काल को तीन भागों में विभाजित किया हमने, निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल। उसमें से हमने बात कर ली, देखिए निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और उच्च पुरापाषाण काल, लोअर Paleolithic, मिडिल Paleolithic और अपर Paleolithic. तो लोअर Paleolithic की हमने बात कर ली। अब हम बात करेंगे मिडिल Paleolithic age की। मध्य पुरापाषाण काल के टाइम पीरियड की हम बात करें तो ये है लगभग एक लाख पचास हजार ईस्वी पूर्व से पैंतीस हजार ईस्वी पूर्व तक का समय। इससे पहले मैंने निम्न का नहीं बताया, वो भी बता देता हूँ। निम्न का तो वैसे आप समझ ही जाएंगे, इससे आप माइनस कर सकते हैं। एक लाख पचास हजार ईस्वी पूर्व से पैंतीस हजार ईस्वी पूर्व तक, कहीं कहीं चालीस भी लिखा हुआ आता है, लेकिन मोस्टली पैंतीस हजार मानते हैं हम। तो ये मैं पीछे डिवाइड कर देता हूँ इसको। यहाँ हमने लिखा था पूरा पाषाण काल दो लाख ईस्वी पूर्व से हमने दस हजार ईस्वी पूर्व तक का माना है। तो निम्न पूरा पाषाण काल है वो तो हो जाएगा दो लाख से मैं थोड़ा सा यहाँ लिख देता हूँ, दो लाख ईस्वी पूर्व से एक लाख पचास हजार ईस्वी पूर्व, तो इसको मैं एक पॉइंट पाँच लाख लिख देता हूँ, ईस्वी पूर्व तक का समय है निम्न पुरापाषाण काल का। फिर एक लाख पचास हजार यानी एक पॉइंट पाँच लाख बीसी से पैंतीस हजार, पैंतीस के लिख देता हूँ मैं, पैंतीस हजार बीसी तक का समय है मध्य पुरापाषाण काल का। और पैंतीस हजार से दस हजार, पैंतीस हजार बीसी से दस, दस हजार बीसी तक का समय है उच्च पुरापाषाण काल का। तो ये आप नोट कर लीजिएगा। अब हम वापस आते हैं मध्य पुरापाषाण काल, एक लाख पचास हजार ईस्वी पूर्व से पैंतीस हजार ईस्वी पूर्व तक का समय। इस दौरान उपकरण हैं वो और अच्छे परिष्कृत रूप से यानी सोफिस्टिकेटेड तरीके से बनाए जाने लगे। तो पहला इसमें बिंदु हो गया आपका, पहले से अधिक परिष्कृत उपकरण, पहले से ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड टूल्स बनने लगे। एक विशेष बात यह आई कि यहाँ पहला जो इसे ये था निम्न पुरापाषाण काल, इसमें मोस्टली जो टूल्स हैं वो क्वार्ट्जाइट से बनते थे, क्वार्ट्जाइट। और मध्य पुरापाषाण काल में उपकरण बनाने में कुछ मात्रा में प्रयोग होने लगा अन्य पत्थरों का, जिसमें आप बात कर सकते हैं चर्ट की, जैस्पर की, इसके अलावा फ्लिंट, और एक नाम है इसको चेल्सेडोनी भी बोलते हैं या चेल्सेडनी भी बोलते हैं, इस प्रकार से लिखते हैं चर्ट, जैस्पर। अभी आप फोटो देख सकते हैं साइड में, ये क्या है, फ्लिंट है, इसको चकमक पत्थर बोलते हैं, और इसको चेल्सेडोनी या कैल्सेडनी बोलते हैं, कैल्सेडनी भी बोलते हैं इसको, डनी है ये। तो इनका इस्तेमाल हालांकि अभी भी बड़ी मात्रा में इस्तेमाल हो रहा था, जैसे इसमें क्वार्ट्जाइट का इस्तेमाल होता था मोस्टली, यहाँ पर अब भी क्वार्ट्जाइट का इस्तेमाल हो रहा है, लेकिन इसके अलावा इन पत्थरों का भी उपयोग उपकरण बनाने में यानी टूल्स बनाने में होने लगा। तो इसमें क्वार्ट्जाइट तो अभी भी चल रहा था। तो ये बेसिकली पत्थर हैं, आप साइड में आपने फोटो देखी होगी अभी, वैसे तो एक जैसे से दिखते हैं, कुछ अलग हैं, किन्हीं का रंग अलग है, क्वालिटी भी थोड़ी थोड़ी अलग है। केडी बनर्जी ने इसे नेवासियन संस्कृति कहा है, क्योंकि सबसे ज्यादा उपकरण है इसके नेवासा से मिलते हैं। तो सबसे इसका महत्वपूर्ण स्थल है वो है नेवासा। नेवासा ये है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में है ये। और चूंकि मोस्टली ये जो साइट्स होती हैं वो मिलती हैं आपको नदी घाटियों में, तो ये प्रवर या उसको प्रवरा बोलते हैं, प्रवरा नदी की घाटी में, प्रवरा नदी की घाटी में है ये, P R A V A R A, Pravara या प्रवरा नदी की घाटी में है नेवासा नामक स्थान, महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में। यहाँ से सबसे ज्यादा उपकरण मिलते हैं मध्य पुरापाषाण काल के, इसलिए के डी बनर्जी ने इसे नेवासियन संस्कृति कहा है, नेवासियन कल्चर। के डी बनर्जी ने इसे नेवासियन संस्कृति कहा है। आप हैंडराइटिंग पे मत जाइए क्योंकि जल्दी जल्दी लिखने में, और ये टैबलेट की सरफेस काफ़ी ग्लोसी होती है तो इसमें लिखने में थोड़ा सा स्लिपरी रहता है, तो तेज़ लिखने पर थोड़ा सा इसमें हैंडराइटिंग में दिक्कत आती है। तो आप, मैं जो बोलता हूँ उन शब्दों पे ध्यान दीजिएगा, हो सकता है आपको हैंडराइटिंग थोड़ी समझ नहीं आए। तो ये महाराष्ट्र जिले में स्थित है, सबसे महत्वपूर्ण साइट है नेवासा मध्य पुरापाषाण काल की। यहाँ इस काल के दौरान फलक सबसे ज्यादा मिलते हैं, फलक फ्लेक सबसे ज्यादा मिलते हैं, फ्लेक्स, तो इसलिए इसको फलक संस्कृति भी कहा जाता है। मध्य पुरापाषाण काल में इस संस्कृति को नेवासा से मिलते हैं और मध्य पुरापाषाण कालीन संस्कृतियों को फ्लेक कल्चर्स भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर फलक सबसे ज़्यादा मिलते हैं उपकरणों में। ये जो फलक हैं नेवासा में मिलने वाले, ये अगेट के बने हुए मिलते हैं, कैल्सेडनी के बने हुए मिलते हैं। इसमें एक नाम रह गया था ऊपर वाले में, अगेट। हिंदी में तो इसका एक अजीब सा नाम है, गोमेद, गोमेद नाम है। इससे बने हुए उपकरण, कैल्सेडनी के बने हुए उपकरण नेवासा में हमें मिलते हैं। अन्य स्थान हैं इसके, एक तो नेवासा हो गया सबसे महत्वपूर्ण इसका। अन्य स्थानों में महाराष्ट्र में ही है, मूला डैम के पास, मूला बांध है एक, उसके पास मिले हैं ये मध्यपुरा पाषाणकालीन अवशेष। Mula dam, M U L A, और ये हो गया डैम, मूला डैम के आसपास। मध्य प्रदेश में इतिकरार, ये जो दोनों साइट्स हैं यहाँ की रेडियो कार्बन डेटिंग से जो डेट्स आई हैं उनके आधार पर इस काल की तिथियों का, तिथियां प्राप्त की गई हैं कि इस दौरान से इस दौरान के समय ये रहेंगे। तो ये दोनों साइट्स इंपॉर्टेंट है, मूला बांध और सॉरी ये इतिकरार, ये तय है इतिकरार, ये एमपी में है मध्य प्रदेश में, ये महाराष्ट्र में है। तो इन दोनों साइट्स के से रेडियो कार्बन डेटिंग के माध्यम से इस एरा की डेट्स प्राप्त की गई हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण स्थल थे और फलक एक महत्वपूर्ण यहाँ पर उपकरण है जो इस दौरान काम में लिया जाता था और सबसे ज़्यादा उपकरण यहाँ पर मिलते हैं नेवासा से। तो पहले से ज़्यादा परिष्कृत उपकरण मिलने लग गए। और दूसरी महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर क्वार्ट्जाइट के अलावा चर्ट, जैस्पर, फ्लिंट, कैल्सेडनी और अगेट के उपकरण भी बनने लग गए थे। अब हम बात करेंगे जो इसका तीसरा पार्ट है, अपर Paleolithic age, या आप कह सकते हैं उच्च पुरापाषाण काल की। अपर Paleolithic age का टाइम पीरियड जैसा कि मैंने आपको पहले बताया पैंतीस हजार ईस्वी पूर्व से दस हजार ईस्वी पूर्व तक का समय। प्रारंभ में तो ऐसा माना जाता था कि भारत में कोई उच्च पुरापाषाण काल नहीं था, यानी ये जो आपके पहले के मध्य पुरापाषाण काल और निम्न पुरापाषाण काल हैं, इसके बाद में डायरेक्ट हम बात करते थे मध्य पाषाण काल की। पुरापाषाण काल, इसमें दो बातें, लोअर पेलियोलिथिक और मिडिल पेलियोलिथिक, क्योंकि अपर पेलियोलिथिक ऐसा कोई डिफरेंस करने वाला हमें कोई एविडेंस नहीं मिला कि हम मध्य पुरापाषाण काल और ये जो आगे आने वाला दूसरा है मध्य पाषाण काल, इसके बीच की कोई हम कल्चर ढूंढ सकें, ऐसा कोई एविडेंस नहीं था। इसीलिए जो एक मशहूर आर्कियोलॉजिस्ट थे एच डी सांकलिया, उन्होंने एक बुक लिखी थी pre history and proto history in India and Pakistan. उसके बारे में चलो मैं लिख ही देता हूँ। तो प्रारंभ में ऐसा माना जाता था कि भारत में कोई उच्च पुरापाषाण काल नहीं है, कोई अपर Paleolithic age जैसा कुछ नहीं है। एच डी सांकलिया की बुक थी pre history and proto history, pre history and proto history in India and Pakistan. ये बुक थी एच डी सांकलिया की। एच डी सांकलिया ने ये बुक लिखी थी और उन्होंने उच्च पुरापाषाण काल का प्रयोग ही नहीं किया था। ये जो अपर Paleolithic age है इसके बारे में उन्होंने इसका जिक्र ही नहीं किया, क्योंकि तब तक ऐसा माना जाता था कि भारत में कोई उच्च पुरापाषाण काल नहीं है। लेकिन बाद में बेलन रिवर वैली से, बेलन नदी घाटी है उत्तर प्रदेश में, वहां से सबसे पहले उच्च पुरापाषाण कालीन संस्कृति के हमें एविडेंस यानी साक्ष्य मिलने शुरू हुए हैं। तो कहाँ से? बेलन रिवर वैली, यूपी में है ये, उत्तर प्रदेश में। बेलन नदी है वो उत्तर प्रदेश में, नाम सुना होगा आपने, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है। वहां से निकलकर मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट से होते हुए ये जाती है इलाहाबाद तक और वहां टोंस नदी में मिलती है। इलाहाबाद आजकल नाम उसका प्रयागराज हो गया है, तो वहां जाकर टोंस नदी में मिलती है, यानी ये टोंस की सहायक नदी है बेलन। और टोंस किसकी सहायक है? गंगा की सहायक नदी है। तो बेलन नदी घाटी में सबसे पहले हमें अवशेष मिलते हैं उच्च पुरापाषाण काल के।
उच्च पुरापाषाण काल की जो लास्ट कल्चर होता है उसको मैगडेलियन कल्चर, कल्चर बोलते हैं, मैगडेलियन संस्कृति, क्योंकि ये शब्द है वो आया है फ्रांस में एक केव है, गुफा है, ला मेडेलियन है, उसके नाम पर ही इसका नाम दिया जाता है मैगडेलियन संस्कृति, मैगडेलियन कल्चर। उच्च पुरापाषाण काल की जो लास्ट कल्चर होता है उसको मैगडेलियन कल्चर बोलते हैं और ये फ्रांस के एक गुफा ला मेडेलियने के नाम से इसको संबोधित किया जाता है। इस काल के उपकरणों में खास बात क्या थी? टूल्स। इससे पहले के जो काल हैं आपके, वहां पर जो भी उपकरण होते थे वो बहुप्रयोजनीय मल्टीपर्पज टूल्स होते थे, यानी एक ही टूल से आप कई प्रकार के काम करते थे, जैसे कटिंग, स्प्लिटिंग, डिगिंग, सारे काम एक ही उपकरण से करते थे। तो इससे पहले के उपकरण क्या होते थे? मल्टीपर्पज होते थे, बहुप्रयोजनीय, यानी काटने, चीरने, खोदने का काम एक ही उपकरण से कर लिया जाता था। इस काल में उपकरणों का स्पेशलाइजेशन आपको देखने को मिलता है। तो इस काल की उपकरणों की खास बात है उपकरणों का विशेषीकरण। हिंदी का शब्द है ये, इंग्लिश में आप ठीक लगेगा इसको आपको थोड़ा, स्पेशलाइजेशन, यानी पहले ऐसे उपकरण बनते थे जिनसे एक से ज़्यादा काम वो कर लेते थे। अब ऐसे विशेष उपकरण बनने लग गए जिससे कट काटने के लिए अलग उपकरण, चीरने के लिए अलग उपकरण और खुदाई के लिए अलग उपकरण, यानी टूल्स बनाने लगे वो। जिसका एक उदाहरण है ब्यूरिन। ब्यूरिन आप फोटो देख रहे हैं साइड में ब्यूरिन की, हिंदी में इसको तक्षणी या गिरमिट बोलते हैं। ये एक हैंड हेल्ड लिथिक फ्लेक था, यानी पत्थर का फलक था, हाथ में पकड़कर इसको काम में लिया जाता था। ब्यूरिन क्या है? एक हैंड हेल्ड लिथिक, लिथिक मतलब स्टोन से रिलेटेड, पत्थर का हैंड हेल्ड लिथिक फ्लेक था, फलक था हिंदी में कहें तो। इसके अलावा यहाँ पर मिलते हैं हमें ब्लेड। ब्लेड सभी आप चित्र देख सकते हैं, ये लगाने की जरूरत नहीं है। ब्लेड्स, ब्लेड का मतलब ये नहीं कि कोई जिलेट वाली ब्लेड है, आप पत्थर की बनी हुई बातें, टूल्स की बातें कर रहे हैं। ब्लेड्स ऐसी दिखती थी। और यहाँ पर नए हमें चकमक उद्योगों की स्थापना के अवशेष मिलते हैं, न्यू फ्लिंट इंडस्ट्री। चकमक पत्थर के बारे में बताया, मैंने बताया आपको, इंग्लिश में कहते हैं फ्लिंट। तो कुछ ऐसे उद्योग मिले हैं चकमक पत्थर के। तो ये सारी बातें हैं। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण इसके दो तीन बिंदु और बता देता हूं जिसके प्रश्न आते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप में कई बार। भारत में प्राचीनतम चूल्हे का अवशेष मिला है इस काल में, उच्च पुरापाषाण काल में प्राचीनतम चूल्हे का अवशेष मिला है। यहाँ लिख देता हूं मैं, क्योंकि ये ऐसे प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। चूल्हे का अवशेष कहाँ मिला है, चावल की खेती का कहाँ मिला है, सबसे पहले गेहूं की खेती का कहाँ मिला है, मनुष्य के साथ कुत्ते को दफन करने का अवशेष कहाँ मिला है, एक महिला और एक पुरुष को साथ में दफन करने का अवशेष कहाँ से मिला है, या सबसे पहले आपको ये जो सिलबट्टा है वो कहाँ से प्राप्त होता है, पशुपालन के अवशेष सबसे पहले कहाँ मिलते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये जैसे जैसे जिस भी काल में आएंगे वो मैं आपको बताता जाऊंगा साथ में। तो प्राचीनतम चूल्हे का अवशेष है वो आपको मिलता है, प्राचीनतम चूल्हे का अवशेष मिलता है बिला सुरगाम से। बिला सुरगाम ये है आंध्र प्रदेश में, आंध्र प्रदेश के कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में है। कुरनूल की स्पेलिंग थोड़ी देख लेना आप। ये एक महत्वपूर्ण बात है इस काल की। दूसरा एक महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें से बनता है, शतुरमुर्ग के अंडों पर चित्रकारी। जो ऑस्ट्रिच होता है उसके एग्स पर बहुत सारे चित्र बनाए गए हैं और वो सबसे ज्यादा उसके अवशेष मिलते हैं पाटने से। शतुरमुर्ग ऑस्ट्रिच के अंडों पर चित्रकारी के अवशेष ये मिलते हैं पाटने। पाटने इंग्लिश में तो पाटने ही बोलोगे आप, P A T N E, और ये है आपका महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में यहाँ पर शतुरमुर्ग के अंडों पर चित्रकारी के अवशेष मिलते हैं। तो ये कुछ दो महत्वपूर्ण प्रश्न थे जो इसमें मेरे को याद आ गए। तो ये था आपका उच्च पुरापाषाण काल। उच्च पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और निम्न पुरापाषाण काल, यानी पुरापाषाण काल को जिन तीन पीरियड्स में या एजेस में डिवाइड किया गया है उन तीनों की हमने डिटेल में बात की। वैसे तो बहुत सारी डिटेल होती हैं, लेकिन वैसे ही वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, तो मैंने जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे उनको कवर करने की कोशिश की है। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे Mesolithic age की, यानी मध्य पाषाण काल की। उसके बाद में थर्ड वीडियो में बात करेंगे नवपाषाण काल की। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिए और कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी थोड़ा सा बेनिफिट मिल सके। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके।